instagram id kaise banaen, इंस्टाग्राम का आईडी कैसे क्रिएट करें, आज दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप भी एक इंस्टाग्राम के अंदर जो अपना नया अकाउंट बनाना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। ऐसे में दोस्तों आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो जिसमें आप जो है इंस्टाग्राम का एक नया आईडी नया क्रिएट करना चाहते हो, नया अकाउंट ओपन करना चाहते हो, तो आप जो है बिल्कुल आसानी से कर सकते हो इस वीडियो को देख के, बिना किसी दिक्कत के, और बिल्कुल सही तरीके से आप अपना एक नया इंस्टाग्राम का आईडी खोल सकते हो। उसके लिए बस इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है ना अपना इंस्टाग्राम का आईडी बनाने के लिए, क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे अपना इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना है। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट न्यू अकाउंट का, यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको एक इस तरीके से यहाँ पे पूछा जाएगा आपका नंबर क्या है। आप देखो दोस्तों इंस्टाग्राम अकाउंट जो है आप अपने नंबर से बना सकते हो, या फिर आपके पास एक जीमेल आईडी है यानी कि जीमेल अकाउंट है तो जीमेल अकाउंट से भी आप बना सकते हो। दो ऑप्शंस आपके पास होते हैं, एक नंबर और दूसरा होता है जीमेल। आप ये दो में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हो, आपकी मर्जी है। तो सबसे पहले मैं अभी यहाँ पे मैं जीमेल से बनाऊंगा, मतलब मैं ईमेल आईडी से क्रिएट करना चाहता हूँ, तो आपको ईमेल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप फ़ोन नंबर से बनाना चाहते हो तो फ़ोन नंबर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके फ़ोन नंबर को सेलेक्ट कर सकते हो और आप आपको यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर देना है। तो यहाँ से मैं जो है ईमेल से बनाऊंगा, मतलब अपने जीमेल से बनाऊंगा, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे sign up up to with email इसको सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अपनी जो है ईमेल दे देने चाहिए जिस ईमेल से आप इंस्टाग्राम अकाउंट बनाना चाहते हो। तो सिंपल है, यहाँ पे मैं अपना जीमेल दे देता हूँ, जो ये मैं इसी जीमेल से बनाने वाला हूँ। ठीक है, जीमेल लिखने के बाद इस तरीके से आपको अपना पूरा जीमेल लिखना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना है ये मैं आपको देता हूँ। जीमेल लिखने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। आप नेक्स्ट करने के बाद देखो आपने जो जीमेल जो आपने दिया था उसी जीमेल के ऊपर एक कोड आएगा जो कि वेरिफिकेशन कोड होता है। तो सिंपल है, आपको अपना जीमेल का ये जो ऐप जो है ना इसको ओपन करना है। ये वाला जो जीमेल का ऐप जो होता है जहाँ पर आपको एक जीमेल आएगा, ठीक है, इसको यहाँ से ओपन करके यहाँ से सेटअप करके इसको जो है यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ से टेक टू मी करके यहाँ से इसको ओपन कर देना है। अब आपका जीमेल यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जीमेल ओपन हो जाने के बाद इस तरीके से आपको जो है ना एक कोड आएगा, ये वाला कोड, इसको कॉपी करना होगा, वही आपके जीमेल पे आएगा जो आपने जीमेल दिया था। तो सिंपल है, उसी जीमेल को यहाँ पे उसी कोड को यहाँ पे कॉपी करके आपको इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करके वही कोड को यहाँ पे आपको कॉपी पेस्ट कर देना है। तो इसके बाद देखो हमने यहाँ पे एक कोड जो यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दिया। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इस तरीके से यहाँ पे ये जो है नेक्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हो जाने के बाद आपको क्रिएट ए पासवर्ड, अभी आपको अपने हिसाब से एक पासवर्ड जो है क्रिएट करना है, जो कि यहाँ पे मैं एक, एक पासवर्ड क्रिएट कर देता हूँ। तो आपको भी दोस्तों यहाँ पर जो अपना एक पासवर्ड क्रिएट करना होता है, आप जो चाहे वो पासवर्ड यहाँ पे दे सकते हो। यही आपका इंस्टाग्राम आईडी का पासवर्ड रहेगा जो आप यहाँ पे देने वाले हो। तो ये पासवर्ड आप ध्यान से देना और बिल्कुल आपको समझने जैसा देना, ठीक है। कोई भी पासवर्ड दे सकते हो, बस आपको याद रखना ज़रूरी है। पासवर्ड देने के बाद नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा जहां पर आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट करना है। आप नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे बोलेगा सेव your, आप अपने डिवाइस में जो आपने पासवर्ड दिया है उसको सेव कर सकते हो या फिर नहीं करना चाहते हो नोट now कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। उसके बाद इस तरीके से नेक्स्ट स्टेप आएगा व्हाट्स your birth डे, ठीक है। आपको यहाँ पे अपना जो है डेट ऑफ बर्थ देना है, जो भी आपका जितने भी आप साल के हो, जितना भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वही आपको दे देना चाहिए। तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ डेट ऑफ बर्थ, आपका जितना भी डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पे दे देना चाहिए, ठीक है। ये आपकी मर्जी है और आप, आप यहाँ पे अपना खुद का भी दे सकते हो या फिर किसी का भी दे सकते हो, ये कोई मैटर नहीं करता। लेकिन आप आपकी अकाउंट बना रहे हो तो उसका प्रोफेशनल रखो थोड़ा, आप अपना ही यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दे दो। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सही तरीके से देने के बाद यहाँ पे सेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप सेट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना होगा। नेक्स्ट करने के बाद इस तरीके से फुल नेम बोलेगा। अभी यहाँ पे आप अपना फुल नेम दे दो, जो भी आपका नाम जो है यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे, अ, फुल नेम आपको दे देना चाहिए। अभी यहाँ पे मैं दे देता हूँ दोस्तों अपना फुल नेम, ठीक है। फुल नेम देने के बाद आपको यहाँ पे जो है सिंपल है, अब फुल नेम आपको देने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो ये नेक्स्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको यूज़र नेम देना है, जो आपको यूज़र नेम आपका वही रहेगा जो यहाँ पे मतलब जो भी लोग जो है आपके फ्रेंड्स जो भी दोस्त हो गए ना आपका जो अकाउंट सर्च करने के लिए यही यूज़र नेम सर्च करेंगे वो लोग, तो वही आपको यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी यूज़र नेम देना चाहते हो यहाँ पे दे सकते हो। तो देखो यहाँ पे आप जो चाहे वो यूज़र नेम दे सकते हो, लेकिन हाँ कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ ऐसे यूज़र्स नेम होते हैं क्योंकि ऑलरेडी लोग लिए हुए रहते हैं, तो उसका यहाँ पे देखो इस तरीके से आएगा this user name is not available, तो इसका मतलब है कि ये ऑलरेडी लिए हुए है ये सब। तो आप थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस कर दो, अगर आपका नाम यहाँ पे, अ, जैसे कि कुमार है या फिर साहिल खान है तो ऐसा है क्या साइड में आप नंबर लगा लो, इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। बस आपको अपना यहाँ पे नाम देना होगा, उसके साइड में कोई नंबर लगा दो ऐसे 20 या 50 ऐसे, तो ये राइट हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना यूज़र नेम ध्यान से आपको लिखना है। उसके बाद आप चाहे तो चेंज भी कर सकते हो, ये भी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट करना है यूज़र नेम देने के बाद यहाँ पे आएगा एग्री, यहाँ पे इंस्टाग्राम की जो पॉलिसी टर्म्स कंडीशन इसको देख के ठीक से एग्री कर देना, ठीक है। अब एग्री करने के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना होगा, ये देखो हमारे इंस्टाग्राम का जो आईडी जो है ना ये क्रिएट होके हो चुका है रेडी। आप देख सकते हो हमारे इंस्टाग्राम की आईडी जो है क्रिएट हो चुकी है, बस इसका टर्म्स कंडीशन यहाँ पे ये एक्सेप्ट हो रहा है। अब जैसे एक्सेप्ट हो जाएगा तो हमारा इंस्टाग्राम का आईडी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद आप अपना यहाँ पे प्रोफाइल को ऐड चाहिए तो ऐड कर सकते हो, जो भी आपको यहाँ पे अपना प्रोफाइल चाहिए ना, आप एक फ़ोटो लेके भी यहाँ से ऐड कर सकते हो। यहाँ से मैं कोई भी एक सिंपल फ़ोटो को ऐड कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं सिंपल सा एक फ़ोटो ऐड कर देता हूँ अपने हिसाब से, आप जो चाहिए आप मर्जी से आप अपने हिसाब से गैलरी से भी अपना फ़ोटो प्रोफाइल लगा सकते हो। यहाँ पे मैं ये वाला फ़ोटो जो है सेट कर देता हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए। आप जो चाहे अपनी मर्जी से फ़ोटो को भी यहाँ पे जो है सेट कर सकते हो, अपनी गैलरी से भी फ़ोटो ले सकते हो। तो ये मैं सिंपल बताने के लिए आपको जो एक फ़ोटो क्लिक करके इसको ऐड कर देता हूँ। ऐड करने के लिए सिंपली आपको ओके करना है। उसके बाद नीचे आप इस तरीके से प्रोसेस हो जाएगा। अब देखो आपकी इंस्टाग्राम आईडी तैयार हो चुकी है इस तरीके से। तो अभी आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद अलाउ करना है, यहाँ से आपको स्किप करना है, फिर से आपको स्किप करना है। उसके बाद ये देखो आपका इस तरीके से आ जाएगा, यहाँ से आपको इसको स्किप करना है।
अब स्किप करने के बाद यहाँ पर आपको किसी को भी फॉलो करने के लिए बोलेगा। अब यहाँ पे इसको नेक्स्ट कर दो, अपने जो भी फेवरेट सेलिब्रिटी उसको जो है फॉलो करके आप नेक्स्ट कर दो। चाहे तो उसको बाद में आप यहाँ पे अनफॉलो कर सकते हो। ये देखो, ये हमने यहाँ पे फॉलो कर दिया। अब ये जो है फॉलोइंग आप जो भी करोगे यहाँ पे आ जाएगा। ये तो आपको उतना पता ही होगा, ठीक है। आप मैं इसको चाहे तो आपको अनफॉलो भी कर सकते हो, आप, आपकी मर्जी से, कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो ये हमारे इंस्टाग्राम का आईडी बन चुका है इस तरीके से। आप अपने मोबाइल से इंस्टाग्राम का आईडी बना सकते हो बिल्कुल आसानी से। अगर आपको कोई भी नाम या फिर कोई भी चेंज करना हो ना तो एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हो प्रोफाइल को, फोटो को, नाम को, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे कर सकते हो। I hope video समझ में आ गई। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ।